हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का आज की वीडियो में। इंडियन mathematics क्लासेस में आपका स्वागत है। आज जो रहेगा लेक्चर फोर रहेगा ईवीएस का, जो CTET 2020 पाँच जुलाई को होने वाली है। अभी तक आपने हमारा लेक्चर थ्री टू वन नहीं देखा है तो आप देख लें, क्योंकि उसमें ईवीएस कंटेंट सारे इंपॉर्टेंट करा दिए गए हैं एनसीईआरटी बुक के। जितने भी इम्पोर्टेंट टॉपिक होते हैं सारे के सारे करा दिए गए हैं। क्लास थर्ड पूरा हो चुका है और class-4th का जो है वन टू एट चैप्टर तक हो चुका है। आज जो रहेगा चैप्टर नाइन से स्टार्ट करूँगी, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। आगे और भी मैथ्स और टेंथ क्लास और ईवीएस के वीडियो के लिए और भी आपको कंटेंट अलग-अलग सब्जेक्ट के प्रोवाइड कराने की पूरी कोशिश की जाएगी। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो आज का पहला पॉइंट है जिक्सो। जिक्सो जो होता है एक चित्र के टुकड़े जिसे लगाने, लगाया जाता है, वो टुकड़ा होता है उसे जॉइंट कर करके खेला जाता है। आपने गेम खेला होगा, जैसे चित्रों के अगल अलग-अलग टुकड़े रहते हैं उसे जॉइंट कर कर एक तस्वीर बनानी होती है, वही उसी को कहते हैं जिक्सो। ये जो होता है ऐसे बनाने चाहिए कि बच्चों को क्या हो, थोड़ा सा दिमाग लगे। इतना भी ज़्यादा कठिन नहीं बना देना चाहिए कि उनसे ना बने, लेकिन इतना ज़रूर बनाना चाहिए कि उनसे बन जाए और थोड़ा सा उनका दिमाग लगे, जिससे क्या होता है, इससे बच्चे जो होते हैं संवेदनशील और सृजनात्मक बनते हैं। ठीक है, उनकी जो सृजनात्मक शक्ति होती है वो बढ़ती है। और, और अगर बच्चे बना लेते हैं इसे तो उनकी प्रशंसा करनी चाहिए, मोटिवेट करना चाहिए उन्हें, ताकि उन्हें भी अच्छा लगे और उनको खुशी मिले और आगे जिक्सो या फिर अलग-अलग गेम वो खेलने के लिए प्रोत्साहित हो सके। ठीक है, तो चलिए दूसरा पॉइंट आज का देख लेते हैं। तो आगे का पॉइंट है फेरी। ठीक है, फेरी जो होता है वो केरल का एक जहाज होता है। ठीक है, पिछले क्लास में मैंने बताया था कि बल्लम जो होता है एक नाव होता है और फेरी क्या होता है, ये भी एक नाव जैसा जहाज जैसा होता है जो नदी से इस पार से उस पार जाने के लिए काम आता है। तो ये कहाँ पाया जाता है, ये केरल में पाया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा आप लोग। तो नेक्स्ट पॉइंट है आपका रेल टिकट। तो अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी में जो बताया गया है टे वो पांच रेल टिकट पे जो होते हैं पांच चीज दिए हुए रहते हैं। पहला ट्रेन का नंबर, फिर बर्थ एवं डिब्बे का नंबर, सफर शुरू होने का तारीख, किराया और दूरी। यही पांच चीज बताई गई है अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी। ये जो है वो टिकट को, वो जो पहले जो मोटे वाले टिकट आते थे वैसा उसके बारे में बताया गया है। तो आप याद रखिएगा कि रेल के टिकट में पांच महत्वपूर्ण पॉइंट है। क्या क्या, रेल का नंबर, बर्थ एवं डिब्बे का नंबर, सफर शुरू होने का तारीख, किराया और दूरी। अगर एग्जाम में आती है तो आप याद रखिएगा यही पांच चीज दिए हुए हैं एनसीईआरटी में, इसके अलावा और कुछ नहीं है। ठीक है, तो आगे का पॉइंट है कबड्डी। तो कबड्डी का स्थानीय नाम पूछा गया है। तो कबड्डी का स्थानीय नाम क्या क्या है, तो हू तुत्तु, डाडूडू, छू किटकिट और कबड्डी, ये जो चार हैं वो कबड्डी के स्थानीय नाम है। तो ऑप्शन करके आपको दे सकता है कि कबड्डी के स्थानीय नाम और उसमें से एक ऑप्शन गलत भी दे सकता है, ठीक है। तो उस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए मैंने आपको करा दिया कि स्थानीय नाम हुतुतु, डाडूडू, छू किटकिट, ये सब कबड्डी के स्थानीय नाम है। और भी मैं आपको कबड्डी के बारे में बताना चाहूँगी कि कबड्डी में जो है टोटल बारह प्लेयर होते हैं, लेकिन खेलते सिर्फ सात प्लेयर है। अगर बीच में अगर किसी को इंजर्ड हो जाता है कोई प्लेयर तो उससे के बदले रिप्लेस किया जाता है, ठीक है। और क्या होता है, अगर ऐसा क्वेश्चन आए कि वह कौन सा खेल है जिसे हाथ पैर आँख का तालमेल रखा जाता है, तो आपको पता ही है कि हाथ पे पैर और आँखों का तालमेल जो है वो कबड्डी में रखा जाता है, ठीक है। और भी आपको ऐसा अगर क्वेश्चन है कि ऐसा कोई खेल जिसमें खिलाड़ी को छूकर छूना बहुत ज़रूरी होता है, तो वो आपको पता है कि कबड्डी में खिलाड़ी को छूना बहुत ज़रूरी होता है। और याद रखिएगा कि एक खो खो भी ऐसा खेल होता है जिसमें खिलाड़ी को छूना बहुत ज़रूरी होता है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो मैंने आपको बता दिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आगे मोस्ट इंपॉर्टेंट है कर्णम मल्लेश्वरी के बारे में। कर्णम मल्लेश्वरी आप स्टार मार्क लगा लीजिए, ये हर बार Ctet में इनके बारे में पूछा ही पूछा जाता है, ठीक है। ये जो है वेट लिफ्टर थी, जो वजन उठाया जाता है, ठीक है। ये क्या थी, वेट लिफ्टर थी, ठीक है। ये आंध्र प्रदेश की रहने वाली थी। उनके पापा जो थे वो हवलदार थे, क्या थे, हवलदार थे, ठीक है। ये बारह साल की उम्र से ही क्या इन्होंने वजन उठाने का अभ्यास करना शुरू कर दिया था। 130 केजी तक ये एक बार में उठा सकती हैं। और इंडिया से बाहर, मतलब भारत से बाहर इन्होंने 29 मेडल जीते हुए हैं, मतलब इंटरनेशनल इन्होंने 29 मेडल जीते हुए हैं। इनकी चार बहनें हैं, ठीक है, और वो भी क्या करती हैं, वेट लिफ्टिंग का अभ्यास करती हैं, ठीक है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आप याद रखिएगा कि ये वेट लिफ्टर है कर्णम मल्लेश्वरी, और ये आंध्र प्रदेश की रहने वाली है। 130 केजी से भी ज़्यादा ये वजन उठा सकती है और इन्होंने इंटरनेशनल में 29 मेडल जीते हुए हैं। इतना आप पॉइंट्स कर्णम मल्लेश्वरी के बारे में याद रखिएगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आता ही आता है, ठीक है। तो आगे पॉइंट है कि फूलों की घाटी। तो फूलों की घाटी याद रखिएगा, जहाँ बहुत सारे फूल पाए जाते हैं वो उत्तराखंड में है, और उत्तराखंड की राजधानी जो है वो है देहरादून, ठीक है। तो इतना याद रखिएगा पॉइंट। आगे बढ़ते हैं तो मधुबनी। तो मधुबनी मैंने पिछले क्लास में बनाया बताया था कि ये बिहार का जिला होता है, ठीक है। मधुबनी जो होता है बिहार का जिला होता है, और मधुबनी पेंटिंग के नाम से ही यह प्रसिद्ध है। क्या, मधुबनी जिला, ठीक है, मधुबनी पेंटिंग के नाम से ही प्रसिद्ध है। और जो मधुबनी पेंटिंग में रंग यूज किए जाते हैं वो सारे नेचुरल रंग होते हैं, ठीक है, प्राकृतिक से ही लिए गए होते हैं। जैसे चावल का जो घोल होता है उसमें रंग मिलाकर वो लोग यूज करते हैं। नील से नीला रंग लेते हैं, हल्दी से पीला रंग लेते हैं, पेड़ पौधे और फूल से वो लोग क्या करते हैं, और सारे रंग लेते हैं, ठीक है। और देख लेते हैं इनके चित्रों में क्या होता है। तो ये जो चित्र बनाते हैं वो इंसानों के होते हैं, जानवरों के होते हैं, उसमें मछलियाँ बनी होती है, फूल, पौधे, पेड़, पक्षी और अन्य जीव इनके जो पेंटिंग होती है उसमें बने होते हैं, ठीक है। तो मधुबनी पेंटिंग पहचानने का तरीका क्या हुआ कि उसमें इंसान के चित्र रहेंगे, जानवर, फूल, पेड़, पौधे, पक्षी, ये सारे चित्र उसमें बना हुआ रहेगा, ठीक है। इतना याद रखिएगा। ये मधुबनी पेंटिंग भी प्रीवियस ईयर में पूछा हुआ है, तो याद रखिएगा ये सारे पॉइंट। तो आगे पॉइंट है यूपी प्रदेश में, यूपी जो है उत्तर प्रदेश, ठीक है, यूपी जो है उत्तर प्रदेश में कचनार के फूलों की सब्जी खाई जाती है। किस चीज़ की? तो कचनार की फूलों की सब्जी, याद रखिएगा। केरल में जो है वो केलों, केले के फूल की सब्जी खाई जाती है। किसके? केरल के, केरल में केले, याद रख सकते हैं, के से केले, के से केरल, ठीक है, फूलों की सब्जी खाई जाती है। महाराष्ट्र में जो है सहजन के फूलों के पकौड़े बनते हैं, वहाँ बहुत लोग शौक से इसे खाते हैं। कहाँ? महाराष्ट्र में, ठीक है। और एक पॉइंट याद रखिएगा कि रात में ज़्यादातर जो होते हैं वो फूल सफ़ेद रंग के ही होते हैं और ये फूल बहुत सुगंधित होते हैं। एग्जाम्पल में आप कमल का फूल को याद रख सकते हैं, ठीक है। तो आगे के पॉइंट में आप देख सकते हैं कि यूपी का जिला जो है, यूपी में एक जिला है कन्नौज नाम का, वो जो है इत्र के लिए फेमस है। किसके लिए? इत्र। और इत्र क्या होता है? ये जो होता है वो फूलों का शुद्ध अर्क होता है। क्या होता है? फूलों का शुद्ध अर्क होता है, इतना याद रखिएगा। और एक पॉइंट लिख लीजिए आप लोग कि गुलदारी जो, गुलदावरी जो होता है, गुलदावरी, ठीक है, गुलदावरी का रंग जो होता है कपड़ों को रंगने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। आगे जो एक दिया हुआ है दादी का नुस्खा, वो भी आप लोग सुन सकते हैं कि गुलाब जल प्लस ग्लिसरीन प्लस नींबू दो चार बूंद चेहरे या फिर हाथ पैर में लगाने से जो हमारे सर्दियों में त्वचा फटने लगती है वो नहीं फटती है। क्या क्या? गुलाब जल, ग्लिसरीन और नींबू, ठीक है। गुलाब जल जो होता है वो दवाइयों में, मिठाई में, लस्सी में इस्तेमाल किया जाता है और चेहरे पे भी लगाने में इस्तेमाल किया जाता है। तो ये सब आप पॉइंट याद रखिएगा। और इत्र क्या होता है? तो इत्र जो होता है फूलों का शुद्ध अर्क होता है, ठीक है, अर्क। तो यहाँ तक जो था चैप्टर इलेवन तक ख़त्म हो जाता है। अब चैप्टर ट्वेल्व में हम लोग जब आते हैं तो हम लोग देखेंगे कि डेरा गाजी खाना कहाँ है? पाकिस्तान में है। तो लास्ट जो इसका दिया हुआ है खाना से, खाना से ताना को रिलेट करके देख सकते हैं आप, गाजी खाना और पाकिस्तान, इसे रिलेट करके याद रख सकते हैं कि डेरा गाजी खाना कहाँ है? तो पाकिस्तान में है, ठीक है, ये याद रख सकते हैं आप लोग। अब आगे जो है सोहना गांव, सोहना गांव कहाँ है? तो हरियाणा में है। सोहना गांव कहाँ है? तो हरियाणा में है। गुरुग्राम जिसका पुराना नाम था गुड़गांव, वो कहाँ है? हरियाणा में है। ये जो है हरियाणा से दिल्ली जाने वाले रास्ते में पड़ती है, ठीक है। तो ये दो चार गांव के नाम दिए हुए हैं, ठीक है तो ये सब आप याद रखिएगा, एनसीईआरटी में दिया है तो ये पूछने की संभावना पूरी बनती है, ठीक है। और एक आध पॉइंट आप लोग याद रखिएगा कि गोबर जो है ज़मीन में हम लोग किस लिए लिपाई करते हैं, ताकि कीड़े मकोड़े ना लगे, ठीक है। तो ज़मीन में जो है गोबर लिपने से कीड़े मकोड़े नहीं लगते हैं और ये पुराने ज़माने में ये बहुत ही इस्तेमाल किया जाता था अपने मिट्टी के घरों को लिपाई करने के लिए, ठीक है। आगे जो है वो भी याद रखिएगा कि आप लोग जो लकड़ी जो होता है, लकड़ी में जो दीमक लग जाती है तो उससे बचाव करने के लिए नीम और कीकर के लकड़ियाँ का जो है फ्रेम बनाया जाता था। कैसा बनाया जाता था? नीम और कीकड़ की लकड़ियों का फ्रेम बनाया जाता था ताकि लकड़ी में दीमक ना लगे, ठीक है। एक और पॉइंट आप लोग याद रखिएगा कि वेल वन्निका गांव जो है, वेल वन्निका गांव जो है कहाँ है? कर्नाटक में है। और आप लोगों को पता है कि कर्नाटक में कौन सा लैंग्वेज बोला जाता है? कन्नड़। तो क से कर्नाटक, क से कन्नड़ याद कर सकते हैं आप लोग। और अप्पा जो है पापा को कन्नड़ में बोला जाता है, ठीक है, ये याद रखिएगा। केरल में मलयालम बोला जाता है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो आगे जो दिया हुआ है जुलाई का फसल जो है उनमें से एक है प्याज। प्याज जो होता है वो प्याज की खेती कब होती है? जुलाई में, अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी बुक, ठीक है, याद रखिएगा आप लोग। एनसीईआरटी में दिया हुआ है कि जुलाई का फसल कब कब होता है, जुलाई में जो होता है वो प्याज का फसल होता है, उसकी खेती होती है, ठीक है। और मंडी के बारे में दिया हुआ तो आप लोग को पता है कि फलों की मंडी होती है, सब्जियों की, सब्जी की मंडी, ऐसे करके मंडियां होती हैं, ठीक है। और एक पॉइंट है कि चौदह वर्ष से कम व्यक्ति को काम पे नहीं रखा जाता है। अगर रखा भी जाता है, बच्चे जो हैं उन्हें काम पे नहीं रखा जाता है। अगर रखा भी जाता है, बहुत ज़रूरी हुआ तो भी उन्हें जोखिम वाले काम नहीं दिए जाते हैं। यहाँ तक आपका चैप्टर फिफ्टीन तक ख़त्म हो जाता है, जो कि मैंने इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट कंटेंट आपको करार दिए हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट पॉइंट है गीजू भाई वदेक। तो नाम से ही क्लियर है कि ये कहाँ के भाई गीजू भाई जो है गुजरात के रहने वाले थे, ठीक है। ये क्या इनका जो है ये बच्चों में बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध थे, बहुत ही ज़्यादा बच्चे इन्हें मानते थे। क्यों? क्योंकि इन ये जो है बच्चों के लिए पत्र लिखा करते थे और उस पत्र में अलग-अलग जगह के बारे में, अलग-अलग पक्षियों के बारे में बताया करते थे। तो चैप्टर सिक्सटीन जो है इसमें चूचू करती आई चिड़िया, जिसमें चिड़ियों के बारे में इन्होंने पत्र लिखकर बताया है किन्हें, तो बच्चों को, ठीक है। चलिए ये स्टार्ट करते हैं चैप्टर सिक्सटीन, चूचू करती आई चिड़िया। उससे पहले आप लोग याद रखिएगा कि गिजू भाई जो हैं वो कहाँ के रहने वाले थे? गुजरात के, और ये बच्चों को पत्र लिखा करते थे, ठीक है। तो देख सकते हैं आप उस पत्र में क्या क्या लिखा हुआ था। तो पक्षियों के बारे में लिखा हुआ था, जैसे गौरैया, फाख्ता, शक्कर, खोर, सभी जो होती है अपनी जोड़ी के साथ रहते हैं, ठीक है। अगर एक मर गया तो दूसरा भी मर जाता है। अगर एक, एक की बाई चांस मृत्यु हो गई किसी कारणवश तो दूसरा भी क्या होता है, मर जाता है। क्यों? क्योंकि ये हमेशा जोड़ी में ही रहते हैं, ठीक है। आगे जो है वो पक्षी जो है सिर्फ अंडे देने के लिए ही घोंसले बनाते हैं। याद रखिएगा कि पक्षी क्या है, अंडे देने के लिए घोंसले बनाते हैं। तो आइए घोंसलों के बारे में जान लेते हैं, कौन से पक्षी कैसे घोंसले बनाते हैं। तो पत्थर के बीच जो होती है कलचिड़ी घोंसला बनाकर अंडा देती है, ठीक है। इसके घोंसले में क्या क्या होता है तो आप सभी को पता होगा कि घोंसले में जो होंगे वो नरम नरम चीज़ें जैसे पुआल का टुकड़ा हो गया, पौधों झाड़ियों की छोटी छोटी पत्तियां हो गई, ठीक है, उस सभी से बाल का टुकड़ा हो गया या फिर कुछ भी रुई वुई लेकर घोंसला बनाते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो कौवा जो है वो याद रखिएगा, ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि ये आ चुका है कि किस पक्षी के घोंसले में जो है तार पाए जाते हैं या लोहे के सामान पाए जाते हैं, तो वो पतले लोहे पाए जाते हैं तो वो कौवा है। तो कौवे के घोंसले में जो होता है तार पाया जाता है, ठीक है। वैसे जो आते हैं आगे तो फाख्ता एक पक्षी का नाम है जो क्या होता है, कैक्टस के कांटों के बीच मेहंदी के पेड़ में घोंसले बनाती हैं, ठीक है। मेहंदी के पेड़ में या कैक्टस के कांटों के बीच जो है ये घोंसला बनाती हैं, ठीक है। क्यों बनाते हैं आपको मैंने बता दिया कि पक्षी अंडे देने के लिए ही घोंसला बनाते हैं, फिर वहां से उड़कर चले जाते हैं, ठीक है, जब उनके बच्चे थोड़े बड़े हो जाते हैं, उड़ने लायक हो जाते हैं तो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो गौरैया जो है वो कहीं भी घर में घोंसला बना देती है। आपने देखा होगा अलमारी के ऊपर, कहीं आए मिरर मिरर के ऊपर, कहीं छत के ऊपर, ठीक है। तो वो लोग घोंसला जहाँ मन करे बना देते हैं घर में, ठीक है। कबूतर भी उसी तरह से घोंसले बनाते हैं। पुराने मकान और खंडरों में ज़्यादातर इनके घोंसले देखने को मिलते हैं, ठीक है। बसंत गौरी याद रखिएगा, बसंत गौरी जो है वो पेड़ में छेद करके घोंसला बनाती है। कैसे? तो पेड़ में छेद करके घोंसला बनाती है। आगे जो है वो क्या है, दर्जिन चिड़िया। नाम से ही क्लियर है कि दर्जिन मतलब दर्जी क्या करता है, सिलता है। तो ये भी क्या करती है, अपने जो नुकीले चोंच है उससे जो है वो पत्ते को सिलती है और फिर उसमें नरम नरम चीज़ें ले जाकर रखकर घोंसला बनाती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो शक्करखोर, शक्करखोर जो होते हैं छोटे पेड़ या झाड़ी पर लटक कर घोंसला बनाते हैं, लटका हुआ घोंसला बनाते हैं। कैसा घोंसला रहता है इनका? लटका हुआ घोंसला रहता है। आपने कहीं भी दिल्ली में I think देखने को मिलते हैं ये सब चीज़। तो आपने ट्रेन से कहीं सफ़र किया होगा तो लटकता हुआ देखा होगा घोंसला, वो किसका होता है? शक्कर खोड़ का होता है, ठीक है। बीर पक्षी जो होता है नर, ये जो होते हैं थोड़े स्पेशल पक्षी होते हैं ये, इसमें जो है नर पक्षी ही घोंसला बनाती हैं और मादा पक्षी जो भी, बहुत सारे नर पक्षी घोंसला बनाते हैं और मादा पक्षी को जिसमें मन करे जो उन्हें अच्छा लगता है उसमें जाकर वो अंडे देती है, ठीक है। इसका पूरा ठाट रहता है क्या।
तो नर पक्षी जो है वो घोंसला बनाते हैं और जो मादा पक्षी को पसंद आती है उस घोंसले में जाकर वो अंडे देती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आगे जो को यह बताया गया है कि पक्षी जो है अंडे देने के लिए ही घोंसला बनाती है, फिर उड़कर चली जाती है। पक्षी के दुश्मन तो आप सभी को पता है कि पक्षी के दुश्मन जो होते हैं, बड़े छोटे छोटे पक्षी के दुश्मन कौवा हो सकता है, ठीक है। और पक्षियों के दुश्मन मनुष्य भी होते हैं, आपने देखा है। और बिल्ली, चूहा, ये सब पक्षी के दुश्मन होते हैं, ठीक है, याद रखिएगा आप लोग। तो आगे जो है कुछ जानवरों के दांत के बारे में दिया गया है, जो मैं आपको बता दे रही हूँ, ऐसे ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी याद रखिएगा आप लोग पॉइंट सब, ठीक है। कि गाय के जो आगे के दांत होती है वो क्या होता है, छोटा छोटा। हमारे हमने देखा है गाय का आगे का दांत जो होता है छोटा छोटा होता है, जिसके जिससे वो क्या करती है, खाना को काटती है और पीछे के दांत से वो खाना को चबाती है, जो बड़े होते हैं, ठीक है। गाय के आगे के दांत छोटे होते हैं, पीछे के दांत बड़े होते हैं। आगे के दांत जो होते हैं उससे वो खाना को काटती है और पीछे के दांत से चबाती है, ठीक है, याद रखिएगा आप लोग। इसी तरह बिल्ली के जो दांत होते हैं वो नुकीले होते हैं, आपने देखा ही होगा, जिससे वह मांस को फाड़ती है और काटने में उसको काम आती है, ठीक है। कैसे होते हैं बिल्ली के दांत? तो नुकीले होते हैं। सांप के दांत आपने देखा है कि नुकीले होते हैं, लेकिन वो क्या करते हैं, काटने या चबाने के काम नहीं आते हैं, वो सिर्फ अपने जो शिकार है उसको निगल लेते हैं, काटते उठते नहीं हैं। तो याद रखिएगा आप लोग। गिलहरी के दांत कैसे होते हैं? तो गिलहरी एक ऐसा जानवर है जिसका दांत हमेशा बढ़ते ही रहता है। क्या होता है? गिलहरी एक ऐसा जानवर है जिसका दांत बढ़ता ही रहता है। क्यों? क्योंकि वो हमेशा खाना को या फिर किसी भी चीज़ को कुतरता ही रहता है, ठीक है। तो चूहे, बहुत लोग चूहे बोलेंगे, लेकिन एनसीईआरटी बुक में गिलहरी दिया हुआ है, तो याद रखिएगा आप, आप लोग, गिलहरी मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो ये आप याद रखिएगा कि गिलहरी के दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं, ठीक है। और आप सभी को पता है कि पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? पाँच जून को, जो अभी अभी पार हुआ, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे, ठीक है। पर्यावरण शिक्षण केंद्र कहाँ है? अहमदाबाद, ठीक है। तो अहमदाबाद कहाँ है? गुजरात में है, याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो आपको मैं बताना चाहूँगी कि कफ परेड जो है एक बिल्डिंग का नाम है। क्या? कफ परेड, थोड़ा यूनिक है तो याद रखिएगा, कफ परेड जो एक बिल्डिंग का नाम है जो मुंबई में है, ठीक है। नेक्स्ट है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि गंदे पानी से होने वाले रोग, तो गंदे पानी से जो है दस्त और हैजा होता है, ठीक है, याद रखिएगा, दस्त और हैजा होता है, ठीक है। दस्त जब उल्टी होने पर शरीर क्या होती है, पानी की कमी हो जाती है शरीर में, और इसके लिए चीनी पानी का घोल लेने के लिए हमें कहा जाता है थोड़ी थोड़ी देर पर। लेकिन अगर बच्चे को जब उल्टी या फिर दस्त होता है तो उसे माँ का दूध पिलाना चाहिए, याद रखिएगा, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। और ओआरएस का गोल आप सभी को पता है कि दस्त जब होता है और उल्टी जब होती है तो ओआरएस का घोल शरीर में जो है पानी की कमी को पूरा करता है, इसलिए ये भी पीने की सलाह दी जाती है। ये इम्पोर्टेंट कुछ पॉइंट थे जो मैंने आपको बता दिए। तो आगे जो है मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है जो पिछले साल आ चुका है, ठीक है। तो ये क्या है, तो ये जो है वो कर्नाटक का एक गांव है होलगुंडी। क्या गांव है? होलगुंडी, ठीक है। वहाँ जो है भीम संघ पंचायत है एक, क्या है? भीम संघ पंचायत है, जिसमें बड़े के साथ साथ बच्चे भी उसमें हिस्सा लेते हैं या फिर बच्चे भी रहते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा ये कहाँ पर ही है, कर्नाटक गांव के, कर्नाटक में एक गांव है होलगुंडी। और क्या होता है इस, इस जो पंचायत का नाम क्या है, भीम संघ, जहाँ बच्चे के साथ साथ बुजुर्ग, बड़े तो हर पंचायत में रहते हैं, लेकिन यहाँ के पंचायत में बच्चे भी बराबर के हिस्सेदार होते हैं। तो ये जो पंचायत है इसका नाम है भीम संघ, कहाँ है? कर्नाटक के होलगुंडी गांव में, ठीक है। ये याद रखिएगा, मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। और एक पॉइंट है कि जब टंकी में जो है पानी साफ करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, गांव में आप देखे होंगे कि मछलियाँ डाली जाती हैं जिससे उसमें मच्छर ना लगे और कीड़े उड़े ना लगे, ठीक है। तो यहाँ कर्नाटक की बात आई है तो कर्नाटक में जो है पिछले मैंने चैप्टर में बताया कि कन्नड़ लैंग्वेज यूज होता है और कर्नाटक का जो है कैपिटल जो है वो क्या है, बेंगलुरु, ठीक है। याद रखिएगा इतना, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। और यहाँ के जो सीएम है वो है बी एस येदियुरप्पा, ठीक है, बी एस येदियुरप्पा, ठीक है, सीएम है। तो ये सब इंपॉर्टेंट नहीं है, आप याद रखिएगा बस। भीम संघ कहाँ पाया जाता है, कहाँ का पंचायत है, तो कर्नाटका का, बच्चे के साथ बुजुर्ग भी इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं, ठीक है। गुरुद्वारा के बारे में बताया गया है लेकिन इसमें कुछ खास पॉइंट नहीं है। ये मैंने आपको अपने से बता दिया कि गुरु नानक जो थे वो सिख के प्रथम गुरु थे और गुरु गोबिंद सिंह जो थे वो दसवें गुरु थे, जो कि आखिरी लास्ट वाले गुरु थे, ठीक।